ओम सायराम आज के संदेश में बावा खह रहे हैं अपनी सबी वक्तों से मेरे बच्चो अगर तुम्हारे साथ तुम्हारे साथ पहुत सारी परेशानिया आच चुकी हैं जो एक के बाध एक क्रमबद तुम्हारा पीछा नहीं छोड़ रहे हैं और हर पल तुम्हें दर्द के सिवा कुछ नहीं देती एक परेशानी से तुम्हें निजात मिल नहीं पाता जब तक दूसरी परेशानी आके खड़ी हो जाती है तुम मेरे बच्चो अब वो सारी परेसानी तुम्हारी बहुत ही जल्दी नश्ट होने वाली हैं मेरे बच्चो क्योंकि जितना आना था उनको उतना आचुकी है वो जितना दर्द उनको देना था उन्होंने तुम्हें दे दिया है दर्द, अब तुम्हें अवस्य ही उनसे निजात मिलने वाला है, और हाँ मेरे बच्चो, मैं जानता हूँ उस काम के लिए तुम्हें पैसे की जरूरत पड़ेगी मेरे बच्चो, पर कोई बात नहीं, तुम चिंता मत करो, मैंने उसका इंत कैसे भी पहुचें, मैं तुम्हारे पास तक कुछ पैसों को पहुचा दूँगा, अब तुम निशिंत हो जाओ, चिंता मत करो, तुमने सारी रात कुजार दी थी ना, सोचते सोचते, अब मत सोचो, मैं अवस्य तुम्हारे पास कुछ पैसे भेज रहा हूँ, और हाँ, उ पाज़त से खर्च करना, मेरे बच्चो, फिजूल के कामों में खर्च नहीं करना, जो भी जरूरत मंद काम हो, उसी कार्य में उन पैसों को लगाना, और उन पैसों में से थोड़ा दान भी कर देना, तुम्हारे घर पे कोई आए, या कहीं जाके, या कोई भी अपने घर प ही निजात मिल जाएगा, अब अब तुम दुखी मत हो, मैंने सारा इंतिजाम कर रखा है, अब तुम अच्छे से पूरा दिन गुजारना, और अपना ख्याल रखना, अपने घरबालों का ख्याल रखना, सब की मदद करना, मेरे बच्चे, बाकि मैं देख रहा हूं सब, त उमहरे साथ, और हाँ, यह जो तुमहरा कार्य बहुत दिनों से अटका हुआ था ना, आज तुम्हें इसमें सफलता मिल जाएगी, यह संपूरुन हो जाएगा तुमहरा काम, और जाना, जल्दी से जाना, तुम्हें अवस्य ही सफलता मिलेगी, मेरा नाम ले कर जाना, मैं तुम्हें अवस्य ही सफलता दिलाओंगा, जो इतने दिनों से रुका हुआ था काम, आज वो पूरा हो जाएगा मेरे बच्चों, मत सोचों, आराम से जाना, पूरी यात्रा आराम से ही करना, सदा खुस रहो, ओम साइराम